जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का studywithaimspp चैनल पर। दोस्तों ये सीरीज़ जो है UPPSC_2023 का जो प्री है उसके लिए, प्लस जो RO_ARO, UPPSC RO_ARO का जो एग्ज़ाम होने वाला है, होने वाला है इन द सेंस मैं इसलिए कह रहा हूँ कि अभी नोटिफिकेशन तो आया नहीं है, लेकिन उसकी, उसका नोटिफिकेशन हो सकता है कि बहुत जल्द आपको देखने के, देखने को मिल सकता है। तो लेकिन तैयारी तो आपको करनी ही पड़ेगी, तो तैयारी करते रहिए। अन्य सभी जो परीक्षाएं हैं उन सभी के लिए ये महत्वपूर्ण है, ठीक है। जीएस पोर्शन में इसमें टॉप 20 क्वेश्चन करवाऊंगा, ठीक है। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को विदाउट एनी डिले। और देखिए थोड़ा सा गले में खराश है, तो आप अगर कुछ बीच में है थोड़ा सा आप समझ सकते हैं किस तरीके से वीडियो को मैं बना रहा हूँ, क्योंकि ज़रूरी है ये, ठीक है। आप लोगों का जो है प्रैक्टिस आप लोगों की होती रहनी चाहिए। चलिए शुरू करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस स्थल से हड्डी के उपकरण प्राप्त हुए हैं? ठीक है, इसको थोड़ा बड़ा कर लेते हैं। किस स्थल से हड्डी के उपकरण प्राप्त हुए हैं? तो देखिए महदहा, ये महदहा जो है वो प्रतापगढ़ डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, उत्तर प्रदेश में। सराय नाहर राय भी प्रतापगढ़ में ही है। तो ये मान के चलिए आप कि ये जो स्थल, ये हड्डी की बात कर रहे हैं उपकरण की, ये आपका महदहा से प्राप्त हुआ है। और यहाँ पे मतलब हड्डी और सींग से निर्मित बड़ी मात्रा में उपकरण प्राप्त हुए हैं। दमदमा से भी आपको 41 समाधान प्राप्त हुए हैं, दमदमा यहीं पे है। ये तीनों साइटें याद रखिएगा, ये मध्य पाषाणकालीन है, ये भी याद रखिएगा। देखिए ये हैं तो बीसी क्वेश्चन, लेकिन इनसे आपको बहुत सारे क्वेश्चन जो है वो मैं मतलब एक्सप्लेनेशन में जब व्याख्या करूँगा तो बहुत सारी चीज़ें आपको मैं बताऊँगा। तो 20 के बजाय वो मान के चलिए कि 50-60 क्वेश्चन आपके तैयार होंगे, ठीक है, एक वीडियो में। तो आप उसको अच्छी तरीके से वीडियो देखिए, ठीक है, लाइक कीजिएगा, ठीक। चलिए देखिए महदहा बता दिया मैंने इसमें करेक्ट आंसर, और यहाँ से इसके बाद दमदमा भी याद रखिएगा। सराय नाहर राय जो ये एक ऑप्शन दिया हुआ है इसको भी याद रखिएगा कि यहाँ से चार एक साथ जो है वो चार मानव के कंकाल दफनाए जाने के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। तो ये सारी चीज़ें याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो देखिए कृषि का जो प्राचीनतम साक्ष्य है वो मेहरगढ़ से प्राप्त हुए हैं, और ये सॉरी लहुरादेव से, ठीक है, लहुरादेव से, लहुरादेव से प्राप्त हुए हैं। ये 9000 ईस्वी पूर्व से लेकर के और 7000 ईस्वी पूर्व के बीच का है। और ये किसका साक्ष्य यहाँ पर प्राप्त हुआ है? तो चावल का साक्ष्य, ये भी याद रखिएगा, ठीक। मेहरगढ़ वैसे किस चीज़ के लिए फेमस है? और मेहरगढ़ में जो है वो आप बताइएगा कमेंट करके, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। देखिए इसको थोड़ा बड़ा कर लेते हैं, आप लोगों के लिए सहूलियत हो जाएगी। सिंधु घाटी सभ्यता को आर्यों से पूर्व रखे जाने का क्या कारण है? तो देखिए जो पिछले जो प्रागैतिहासिक काल के जो ये सब मतलब सभ्यताएं थीं, इनका सबका जो मूल्यांकन है वो किस तरीके से किया जाता था, वो मृदभांड के ऊपर किया जाता था। यानी मृदभांड किस प्रकार के किस तरीके से बनाए जाते थे, उस प्रकार से इनको एक दूसरे से अलग करके देखा जाता था। तो ये याद रखिएगा हमेशा, ठीक है, मृदभांड के ऊपर ही ये सभ्यताएं जो है वो उनसे पता चलता था कि कितनी विकसित हैं, क्या हैं और एक दूसरे से किस प्रकार से अलग हैं। तो याद रखिएगा इसको, मृदभांड, ठीक, वो बहुत आवश्यक चीज़ है, ठीक। चलिए और भी कुछ इसमें आप देख लीजिए, हड़प्पा वासियों को चांदी की जानकारी थी, ठीक है, ये राजस्थान के जावर और अजमेर वगैरह से ये चांदी प्राप्त करते थे, तो याद रखिएगा इसको। देखिए चौथा क्वेश्चन देखते हैं, इसमें मैच करना है उत्खननकर्ता और आपके ये साइट दी हुई हैं इधर, और इधर उत्खननकर्ता के नाम दिए हुए हैं। तो देखिए ये आपको पहले से ही पता है, बहुत सारे बार, बहुत बार आपने पढ़ा होगा, ठीक है। जैसे हड़प्पा का आप, आपको पता होगा कि हड़प्पा का जो है दयाराम साहनी है। इस तरीके के प्रश्नों में सीधे सीधे आप देखिए कि जैसे ए का थ्री, यानी ए का थ्री किसमें है, एक ही में है, तो आप करेक्ट आंसर इसको मार के आगे बढ़िए। कहने का मतलब है एलिमिनेशन राउंड जो है आपको ये तुरंत जो है वो विदाउट समय आपको गंवाए हुए आपको आंसर दे देगा। तो जैसे ही आपको दयाराम साहनी मिले उसको लगाइए आप और आगे बढ़िए, ठीक है। तो हस्तिनापुर का बीबी लाल, ठीक है, बीबी लाल का अभी आप अगर करंट में आपने सुना होगा तो इनकी अभी मतलब मृत्यु हो गई, ठीक है, थोड़े दिन पहले ही, तो याद रखिएगा इनको, इनका महत्वपूर्ण योगदान रहा है। तक्षशिला, जो तक्षशिला है वो जॉन मार्शल ने, जॉन मार्शल रहे हैं इसके, तक्षशिला के जॉन मार्शल, ठीक है। और कौन कौशाम्बी के जो है वो एन जी मजूमदार। ये अलग-अलग भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं और इस तरीके से भी पूछा जा सकता है, तो दोनों को याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं, पांचवा क्या है कि पूर्व वैदिक आर्यों का धर्म प्रमुखता था। देखिए पूर्व वैदिक आर्य, पूर्व वैदिक आर्य कैसे थे आप बताइए। पूर्व वैदिक आर्य का मतलब ये हुआ कि उस टाइम पर सिर्फ प्रकृति पूजा और यज्ञ होते थे, ठीक है, मूर्ति पूजा नहीं प्रचलित थी उस समय। तो याद रखिएगा प्रकृति पूजा और यज्ञ यही होते थे कर्मकांड, बाकी और कुछ नहीं होता था। ध्यान रखिएगा, ये बहुत बहुत बार पूछा पूछा गया है, ये प्रश्न बहुत बार पूछा गया है, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखिएगा इस चीज़ को, ठीक। चलिए अब इसमें देखते हैं कि जैन धर्म के संस्थापक, देखिए जैन धर्म के संस्थापक तो वैसे अगर आप मूल संस्थापक की बात करेंगे तो प्रथम तीर्थंकर जो है ऋषभनाथ, ठीक है, आदिदेव जिनको कहा जाता है, वो माने जाते हैं, ठीक है। लेकिन चूंकि उनका इसमें उनका मतलब रोल रहा है उसमें, तो वो मतलब उनको माना जाएगा, संस्थापक वही हैं। लेकिन जो महावीर स्वामी रहे हैं इनके समय पर, ठीक है, इनके समय पर इन्होंने मतलब जैन धर्म को मतलब सर्वोच्च ऊंचाइयों तक पहुंचाया। कहने का मतलब यह है कि ऋषभ देव जो है वो आदिदेव, इन्होंने इसकी स्थापना की, लेकिन जो महावीर स्वामी ये ये प्रथम तीर्थंकर थे, ठीक है, ये प्रथम थे, और ये कौन से थे, चौबीसवें, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये तीर्थंकर से भी प्रश्न पूछा जाता है, तीर्थंकर से प्रश्न पूछा जाता है, प्लस इनके जो चिन्ह होते हैं ना वो याद रखिएगा आप, ठीक। जैसे ऋषभ देव का वृषभ है, महावीर स्वामी का क्या है, सिंह है, ठीक है। तो इस तरीके से नाम याद रखिएगा इन लोगों के, ठीक। चलिए देखिए, एक इनके जो तेईसवें तीर्थंकर थे, यानी स्वामी महावीर के पहले वाले जो थे पारसनाथ, उनका जन्म जो है वो वाराणसी में राजा अश्वसेन के यहाँ हुआ था, तो ये भी याद रखिएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है इसमें। सातवां क्वेश्चन है, सुमेलित करना है यहाँ भी, ठीक है। ये थोड़ा आगे पीछे हो गया है तो इसको आप कोई देख लीजिएगा। देखिए हड़प्पा किस नदी के किनारे है, अब यहाँ पे साइट दी हुई है और यहाँ पे नदियों का नाम दिया हुआ है कि किन किन नदियों के किनारे वो बसी हुई हैं, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखिएगा आप। सिंगल भी पूछे जा सकते हैं प्रश्न, और ऐसे यूपी पीसीएस में तो इसी प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं, आर ओ आर ओ में भी इसी टाइप के ही प्रश्न आते हैं। अन्य जगहों पर जैसे लेखपाल हो गया, वीडियो हो गया, उनमें क्या है, उनमें सिंगल लाइन में ज़्यादातर प्रश्न पूछे जाते हैं। तो तैयारी इस तरीके से करिए कि कॉम्प्रिहेंसिव तैयारी होनी चाहिए, मतलब ये नहीं कि इसके लिए अलग पढ़ना पड़े, उसके लिए अलग पढ़ना पड़े, ठीक। तो वो चीज़ ध्यान रखना है अपने आप। तो एक ही बार में सारा जीएस क्लियर हो जाए, एक ही बार में क्लियर हो जाए, उसमें फिर ये नहीं हो कि यार इस यूपीपीसीएस के लिए अलग से पढ़ूँ, आर ओ आर ओ के लिए अलग से पढ़ूँ, लेखपाल वीडियो के लिए अलग से पढ़ूँ, नहीं, एक ही में पढ़िए, सब एक ही बार में क्लियर कीजिए। तो देखिए इसमें क्या होगा, इसमें मैच करना है आपको। तो इसमें क्या होगा मैच करने में, देखिए हड़प्पा आपको पता है कि रावी नदी के किनारे है, यानी कि एक अटू, अगर एक अटू देखिए कहीं है, एक ही में है। अब आप इसका ऑप्शन लगाइए और आगे बढ़िए। एलिमिनेशन मेथड इसी तरह होता है और आपका विद इन सेकेंड आपका जो क्वेश्चन है वो सॉल्व हो जाएगा और टाइम ही बचेगा, क्योंकि टाइम मैनेजमेंट बहुत ज़रूरी है। तो हड़प्पा का रावी हो गया, ठीक, कालीबंगा जो है वो घग्गर हो गया, ठीक है, कालीबंगा घग्गर हो गया। लोथल जो है वो, लोथल किसके किनारे है, भोगवा के, ठीक, कालीबंगा आपका घग्गर हो गया। और रोपड़ सतलज, रोपड़ कहाँ पर है, पंजाब में है। लोथल कहाँ पे है, आप गुजरात में पड़ता है। कालीबंगा आपको राजस्थान में मिलेगा। हड़प्पा आपको ये पाकिस्तान, पंजाब सिंध प्रांत जो है पाकिस्तान का, वहाँ पर मिलेगा। तो इनका, इनकी जगहों के नाम भी याद रखिएगा। मैं इसीलिए इन चीज़ों को बता दे रहा हूँ कि आपका जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर रहे। तो अगर किस, किसी भी प्रकार का प्रश्न पूछा जाए तो वो आप हल कर सको। सिर्फ यही नहीं, आपको जो चीज़ें मैंने बताई हैं उनको भी नोट करते चलिएगा आप, ठीक है। चलिए देखते हैं इसमें। अब इसमें पूछा है, यहाँ दिया हुआ है वेद और उनके ब्राह्मण दिए हुए हैं, ठीक है। तो कौन से किसके ब्राह्मण हैं उसका आपको इसमें ऑप्शन चुनना है। जैसे ऐतरेय ब्राह्मण और कौशिकी ब्राह्मण वो किससे संबंधित हैं? ऋग्वेद से। तो याद रखिएगा ऐतरेय जो है वो ऋग्वेद से ही है। तो इसमें पहला, ये पहले में मतलब ए का और ये पहला दोनों में ए और बी दोनों में दिया हुआ है, ए का वन, यानी ऋग्वेद का ऐतरेय और कौन सा है? कौशिकी। तो दोनों याद रखिएगा, कौशिकीय, ठीक है, कौशिकीय, ये क्योंकि कौशिकी या कौशिकी जो भी है याद रखिएगा, हो सकता है यही पूछ ले, तो दोनों याद रहने चाहिए आपको। ये ब्राह्मण आपका किससे संबंधित है? ऋग्वेद से। सामवेद जो तांडे और ये पंचविश किससे हैं? ये सब जैमिनी, ये किससे हैं? साम, इससे सामवेद से। यानी जो सामवेद के हैं तीन हैं, याद रखिएगा। कौन कौन से हैं सामवेद के? तांडे, तांड, जैमिनी और पंचविश, है ना। ये तीनों का नाम याद रखिएगा भैया, क्योंकि कोई सा भी पूछ लेगा। कौशिकी और ऐतरेय सामवेद ऋग्वेद के, और सामवेद से तीन हैं, कौन कौन से? कौशिकी, तांड और जै, तांड, जैमिनी और पंचविश, ये तीन हैं सामवेद के। अथर्ववेद का एक ही है, आप याद रखिएगा, गोपथ। गोपथ जो है वो अथर्ववेद का है, एक ही है, तो उसका नाम आप याद रखिएगा दिमाग में, अथर्ववेद। यजुर्वेद में शतपथ ब्राह्मण, ठीक है, यजुर्वेद का शतपथ ब्राह्मण। तो इस तरीके से आप देखेंगे तो आप इसमें मैच कर लीजिए, सारा हटा देते हैं इसमें, ठीक है, इसमें देख लीजिए। इसमें आपका ऋग्वेद यहाँ आ गया, ये सामवेद का पंचवीस आ गया, बी का फोर, यानी कि बी का फोर हो गया, अथर्ववेद का गोपथ हो गया, ठीक है, और ये यजुर्वेद का शतपथ हो गया, यानी कि डी का थ्री किसमें है? डी का थ्री इसी में है, तो ये आपका सही हो गया ए, करेक्ट आंसर ए, ठीक। चलिए नेक्स्ट देखते हैं इसको क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखते हैं। इसमें देखिए पूछा है सत्यमेव जयते शब्द कहाँ से लिया गया है, तो आपको बताना है कि भैया सत्यमेव जयते जो शब्द है वो कहाँ से लिया गया है। तो देखिए मुंडक, मुंडकोपनिषद से ये आपका सत्यमेव जयते शब्द लिया गया है, तो ये याद रखना, आप याद नहीं रखेंगे तो गड़बड़ हो जाएगा, ठीक। चलिए, गौतम बुद्ध की माँ किस वंश से संबंधित थी, ये सारे प्रश्न पूछे गए हैं, ये मैं इसलिए बोल रहा हूँ आपको बार बार। तो गौतम बुद्ध की माँ का नाम जो है वो और वो किस वंश से थी ये भी आपको पता होना चाहिए। देखिए गौतम बुद्ध के बारे में जानकारी ले लीजिए, इसका जो करेक्ट करेक्ट आंसर क्या होगा इसका, शाक्य वंश से, ठीक, तो याद रखिएगा इसको, ठीक।
देखिए, पिता उनके गौतम बुद्ध का जन्म जो है वो कहाँ हुआ था? कपिल वस्तु में हुआ था। कहाँ हुआ था? कपिल वस्तु। और पाँच सौ तिरसठ ईस्वी पूर्व में कपिल वस्तु, है ना, पाँच सौ तिरसठ ईस्वी पूर्व में। और इनका, इनके पिताजी का क्या नाम था? इनके पिताजी का नाम था शुद्धोधन, शाक्य गणराज्य के थे ये। इनकी माता जो है वो कोली वंश की थी। तो इसमें मैंने शाक्य वंश जो बताया था वो उनके पिता के, पिता का वंश था वो। लेकिन जो उनकी माता किस वंश से आती थी? तो वो आती थी कोली वंश, ठीक है। माता किस वंश से आती थी उनकी? कोली वंश से। तो ये भी याद रखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण है। उनके बचपन का नाम क्या था? गौतम बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? तो उनके बचपन का नाम सिद्धार्थ था, आपको पता होगा, ठीक है। और सोलह वर्ष की अल्पायु में ही जो है वो उनका, उनकी मतलब शादी वादी कर दी गई थी। मतलब एक कहानी है, कहानी या किंवदंती जो भी है, आप कह सकते हैं कि इनका जब जन्म हुआ था तो एक बहुत बड़े मतलब प्रकांड विद्वान या पुरोहित जो भी है, उन्होंने बताया था कि या ये जो बालक पैदा हुआ है इनके पिता शुद्धोधन को, या तो ये बहुत बड़ा मतलब राजा बनेगा, चक्रवर्ती सम्राट बनेगा, अन्यथा यह, यह जो है वो बहुत बड़ा साधु महात्मा बनेगा, ठीक है। तो ये चूँकि चक्रवर्ती सम्राट बनने में तो कोई समस्या नहीं है, लेकिन इनके पिताजी का मानना था कि भाई कहीं साधु महात्मा न बन जाए, वैराग्य न धारण कर ले, तो उसके लिए इन्होंने बहुत जल्दी इनकी शादी वादी कर दी। वैसे भी पहले शादी जल्दी ही हो जाती थी, लेकिन सोलह वर्ष की उम्र में ही कर दी इनकी शादी, और इनको भोग विलास और इन सब में मतलब संलिप्त कर दिया कि इनको कहीं से भी आ, मतलब वैराग्य का कोई मतलब चांस ही ना हो। तो ये सारी चीज़ें याद रखिएगा, क्योंकि ये सारी चीज़ें एज इट इज़ पूछी जाती हैं। जो जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ आपको उनको ध्यान में रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अशोक के शिलालेखों में प्रयुक्त भाषा, जो प्रयुक्त भाषा है वो कौन सी है? देखिए तो जो अशोक के शिलालेख में है वो पाली, जो पाली भाषा है अशोक के शिलालेखों में पाली भाषा में जो है ज़्यादातर मतलब वो मिलते हैं, ठीक है। पाली जो आर्य भाषा जो है उसकी प्रथम वो कह सकते हैं ना, प्रथम अवस्था, तो वो पाली, फिर प्राकृत, फिर इस तरीके से अपभ्रंश और ये होते हुए फिर हिंदी, पुरानी हिंदी, हिंदी, ठीक है, ये सारी चीज़ें चलती हुई चली आती हैं, ठीक है। क्रमशः विकास होते हुए संस्कृत से फिर धीरे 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 ऐसे करके बढ़ते हुए चली आती हैं। तो जो इनका, इनके जो अभिलेख हैं ये पाली भाषा में मिले हैं। देखिए और भी प्रश्न बनते हैं इनके शिलालेख, ये जो हैं वो शिलालेख, स्तंभलेख और गुहालेख, तीन उसमें वर्गों में विभाजित किए गए हैं। इनके जो अभिलेख हैं वो तीन उसमें विभाजित किए गए हैं। एक क्या है, शिलालेख है, और एक है स्तंभलेख, और एक है गुहालेख। तो ये तीनों उसमें मिले हुए हैं, ठीक है, तीन, तीनों में, तीनों भा, भाग में मिले हुए हैं, ठीक है। तो जैसे सहबाजगढ़ी, मानसेहरा, गिरनार, धौली, कालसी, ये सब जितने भी है ना, एरागुड़ी, ये सब क्या है, ये प्राकृत भाषा में है, ब्राह्मी लिपि में लिखे गए हैं। केवल दो अभिलेख उदाहरण जो है, शाहबाजगढ़ी और मानसेहरा की जो लिपि है वो खरोष्ठी है। तो इसमें पाली और प्राकृत दोनों उसमें भाषा में मिले हैं। मेनली जो है वो पाली का ही यूज़ हुआ है, प्राकृत भी मिले हैं। जो जो मैंने नाम पढ़े ना, शहबाज, मानसेहरा और ये सब, वो सब जो है वो प्राकृत में है, ब्राह्मी लिपि में लिखे गए हैं। तो लिपि से भी सवाल पूछा जाता है। तो एक तो ब्राह्मी लिपि लिपि में भी मिले हैं और एक खरोष्ठी लिपि में भी मिले हैं, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा, ये दोनों चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं अभी अगला क्वेश्चन, थोड़ा छोटा करते हैं इसको। देखिए इसमें क्या पूछ रहा है, इसमें ये राजधानी दी गई है और ये शुंग मतलब राजवंश दिए गए हैं। तो इनका आपको बताना है कि इनकी जो राजधानियां हैं वो कैसी, कौन कौन सी हैं, मैच करना मैच करना ना, ठीक है। तो इस तरीके से प्रश्न बहुत बार पूछे जाते हैं। यूपीपीसीएस में तो मतलब यही पैटर्न ही चल रहा है। तो ये आप जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आपको फ़ायदा मिलेगा। यू यूपी मतलब आर ओ आर ओ और ये दोनों में, पीसीएस में दोनों में। देखिए इसमें आप आप मिला लीजिए। पहले देखिए शुंग वंश, अगर आप शुंग वंश जाएंगे तो ये शुंग वंश कहाँ पे है, पाटलिपुत्र में, ठीक। सातवाहन कहाँ पे, सातवाहन पैठन, ठीक है। कदम्ब कहाँ, बनवासी, और चंदेल कहाँ, महोबा। तो ये आप अगर थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाएंगे तो भी आपको ये पता चल जाएगा कि कहाँ कौन सा है। तो आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ए, ठीक है, याद रखिएगा इस चीज़ को। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? भारत का नेपोलियन जो है वो समुद्रगुप्त को कहा जाता है। ये मतलब आप कह सकते हैं कि जो मार्क्सवादी जो विचार ये थे लेखकों ने, या फिर कह सकते हैं कि जो पश्चिमी देशों द्वारा या जो इतिहास लिखा गया है, ये मतलब एक आप कह सकते हैं कि आयरोनी ऑफ इंडिया है कि नेपोलियन का जन्म और समुद्रगुप्त का जन्म, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि भाई पहले कौन पैदा हुआ। लेकिन चूंकि अभी ऐसे ही पढ़ाया जा रहा है और ऐसे ही प्रश्न पूछे जा रहे हैं तो आप उसको नकार नहीं सकते हैं। लेकिन इस चीज़ को ध्यान मतलब देना चाहिए। जैसे इसीलिए बोला जाता है कि भाई इतिहास को, इस इतिहास की जो पुनर्रचना है वो बहुत आवश्यक है, बहुत ज़रूरी है और इस पर थोड़ा बहुत काम चल भी रहा है। तो ये सारी चीज़ें अब बताइए, नेपोलियन कहाँ सत्रह अठारहवीं शताब्दी में और कहाँ जो है वो समुद्रगुप्त ईस्वी उधर आप मतलब तीसरी चौथी शताब्दी में। तो ऐसे चीज़ों को आप कंपेयर कीजिए जो आसपास में हो, जिसके बाद पैदा हुए हों वो लोग, ठीक है। तो ये आप ये कह सकते हैं नेपोलियन में जो है वो चूँकि अपनी वो बोलते हैं ना कि सर्वोच्चता और अपनी प्रतिष्ठा वो हासिल करने के लिए, सर्वोच्चता सर्व सर्वश्रेष्ठता मतलब श्रेष्ठता बताने के लिए कि जो यूरोपियन वो हैं यूरोपियन वाले जितने भी आपके रहे हैं, जो पुराना इतिहास रहा है, वो भारतीय इतिहास से अच्छा रहा है, तो इसलिए उस चीज़ को वो उनसे कंपैरिजन कर दिया, ठीक है, ना कि भारतीय से यूरोपियन का, ठीक। चलिए ठीक है, ये तो पार्ट ऐसे ही है जो चल रहा है, तो उसमें हम आप कुछ नहीं कर सकते हैं। याद रखिएगा कि समुद्रगुप्त को कहा जाता है। खजुराहो मंदिर स्थापत्य के निर्माण के में सहयोगी थे, किसके द्वारा बनाया गया था ये? तो चंदेलों द्वारा। अभी आपने ऊपर पढ़ा ना कि महोबा क्षेत्र में जो है उनकी राजधानी थी, तो वो याद रखिएगा। चोलों की राजधानी कौन सी है? जो चोल थे उनकी तीन राजधानियाँ थी बेसिकली, ठीक है। शुरुआत में तंजावुर, फिर गंगाई कोंडचोलपुरम, ठीक है, फिर उरयूर जिसको संगम काल में चोलों की राजधानी थी। तो इसमें देखिए अभी आप मतलब बता सकते हैं कि ये ये चीज़ जो है मैंने जानकारी एक्स्ट्रा आपको बताई, ठीक है, तो वो चीज़ याद रखिएगा। इसमें है कौन सा? तंजाउर है, तो आप तंजाउर लगा सकते हैं, जो भी आपको दिखे इन तीनों में। मान लीजिए तंजाउर की जगह पे गंगाई कोंड चोलपुरम दिख गया या उरयूर दिख गया, तो ये तीनों चीज़ें याद रखिएगा आप, ठीक है। तृतीय संगम कब हुआ था? तो ये तृतीय जो संगम, तीन संगम हुए थे। संगम का मतलब ये हुआ कि बहुत बड़ा बड़ी सभा हुई थी जिसमें कि रचनाएं और ये सब बहुत सारी रचनाएं हुई थी और ये सब ना तमिल इतिहास में, तमिल अगर आप पढ़ेंगे तो उसमें आपको ये संगम वाला जो है वो पार्ट देखने को मिलेगा। तो इतिहास में तीन संगम हुए थे। पहला संगम कहाँ हुआ था? मदुरई में हुआ था, ठीक है, याद रखिएगा। दूसरा संगम कहाँ हुआ था? तो दूसरा जो संगम हुआ था वो हुआ था आपका कपाटपुरम में, ठीक है। दूसरा कहाँ हुआ था? कपाटपुरम में। और ये दोनों संगम जो हुए थे वो अध्यक्षता किसने की थी इसमें? तो अगस्त्य ऋषि। किसने की थी? अगस्त्य ऋषि, ठीक है, अगस्त्य ऋषि, ठीक है, तो नाम याद रखिएगा, ठीक है। तीसरा जो संगम हुआ था मदुरई में हुआ था, वो उसमें नक्कीरर, नक्कीरर जो है वो अध्यक्षता, इनकी अध्यक्षता में हुई थी, नक्कीरर, ठीक, तो याद रखिएगा ये चीज़। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखते हैं। सुमेलित करना है इसमें, फिर से आपको फिर से मिलाना है। यहाँ पे आपका रचनाएं दी हुई हैं, ये लेखक हैं। देखिए पाणिनि आप इसमें बहुत आराम से आप कर सकते हैं, जैसे चाणक्य का अर्थशास्त्र हो गया, पाणिनि का अष्टाध्यायी हो गया, ठीक है, कल्हण का राजतरंगिणी हो गया और वात्स्यायन का कामसूत्र हो गया। इसको बहुत आराम से आप निकाल सकते हैं ये प्रश्न, ठीक है। जो करेक्ट आंसर होगा ए होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में निम्नलिखित में से कौन संबंधित नहीं था? देखिए बेगम हजरत महल तो संबंधित थी ही, मौलवी अहमदुल्ला भी थे, ये लखनऊ से, ये आपके अहमदुल्ला जो है इधर ये आपके मौलवी साहब थे, कहाँ से थे आप बताइए? कुंवर सिंह बिहार से थे, ठीक है। मौलवी अहमदुल्ला लखनऊ से थे, ये फैजाबाद से थे, ठीक है। तो इनका नाम याद रखिएगा आप, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का मुख्य तात्कालिक कारण क्या था? कहने का मतलब ये है कि कारण तो कई सारे थे। पिछले जो सौ वर्षों की जो नीतियाँ थीं, आप सत्रह सौ सत्तावन से लेकर के और अठारह सौ सत्तावन तक की जो उनकी ब्रिटिशर्स की जो नीतियाँ रही हैं, उनके फलस्वरूप ही जो है ये क्रांति हुई थी, अठारह सौ सत्तावन वाली क्रांति हुई, ठीक है। लेकिन तत्कालिक कारण क्या रहा वो चीज़ आपको यहाँ पे बताना है। तो तात्कालिक कारण आपको याद होगा, आपने पढ़ा होगा इतिहास में कि वो जो चर्बी सुअर और ये गाय वाली जो कारतूस, इनकी चर्बी से जो कारतूस बनाए जाते थे, उनका इस्तेमाल, यानी कि अंग्रेज़ों का धर्म में हस्तक्षेप का संदेह, ये जो है उनका तात्कालिक कारण था, ठीक है। तो ये याद रखिएगा आप, ठीक, ये ध्यान रखिएगा आप। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन, ये लास्ट क्वेश्चन होगा और आप इसको लाइक कीजिएगा ज़रूर, ठीक है, लाइक कीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा दोस्तों में, ताकि सभी तक जो है ये पहुंच सके। अगर फ्री आपको फ्री पीडीएफ वगैरह चाहिए तो ये टेलीग्राम दिया हुआ है, ये आप इस टेलीग्राम पे जो है इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक। चलिए देखिए हैं, देखते हैं। वह महिला जिन्होंने अवध में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किया था, तो मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही आपको बताया था कि बेगम हजरत महल हैं जिन्होंने जो है ये यहाँ पे नेतृत्व किया था। तो ये आप बीस क्वेश्चन मैंने करवा दिए। बीस क्वेश्चन के साथ व्याख्या करते करते हुए मैंने, मुझे लगता है कि तीस से पैंतीस क्वेश्चन और आपको मैंने बताए होंगे बहुत तरीके से। तो उन चीज़ों को भी ध्यान रखिएगा या लिख लीजिए, नोट नोट्स बना लीजिए, तो आप उससे आपका जो है एक अच्छा क्वेश्चन बैंक तैयार होता जाएगा। देखिए कोई भी प्रैक्टिस सेट आप जितना जितनी बार आप रिवाइज़ करेंगे उतना ही आपके लिए अच्छा होगा। आप इसको हल कीजिए, कमेंट कीजिएगा आपके कितने प्रश्न सही हुए, और आप बताइएगा कि ये आपको सेशन कैसा लगा, अच्छा लगा या बुरा लगा या जो भी है, कुछ अगर सुधार चाहिए तो बताइएगा, कमेंट कीजिएगा प्लीज़। हैं, चलिए लाइक भी कर दीजिएगा, इसको शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, बिंदास रहिए। जय हिंद।